जब हम, जब भी हम भारत के जैन परंपरा के इन महापुरुषों को चलता हुआ देखते हैं, वह कठोर तपती दोपहरी में जब पादुका पहनकर भी चलना कठिन हो जाता है, ऐसी कठोर तपती दोपहरी में जब भारत की सनातन परंपरा में हमारे इस भारत भूमि के जैन परंपरा के आचार्य मुनि श्री सहजावस्था में चलते हैं, तब ऐसा लगता है भारत का विश्व गुरु विचरण कर रहा हो, भारत का भविष्य विचरण कर रहा हो, भारत का तब तप निकल पड़ा हो। उसको देख करके हृदय गदगद हो जाता, आंख भर आती। और आज तो हमको इन महापुरुषों के दर्शन के साथ साथ पूजनीय माता जी का, सभी साधिकाओं का दर्शन भया। बहन जी के बारे में बताया पूज्य महाराज श्री जी ने कि आपने, आ, संसद में जाकर के संसद के लोगों को सद्बुद्धि देने के लिए भी उद्बोधन सुनाई। और सबसे ज़्यादा वहाँ ये जरूरी भी है हमारी दृष्टि से, क्योंकि वहाँ से देश चलता है और देश का मुख्य बिंदु, मुख्य केंद्र जब आध्यात्मिक होगा तो देश स्वाभाविक आध्यात्मिक होगा। और हम बहुत बार बोले भी और पुनः हम पुनरावृत्ति करते हुए कहते हैं कि हमें बहुत गौरव है जैन परंपरा के ऊपर, और सहज बस गौरव है। और हम आप दो नहीं एक हैं। जो कि महाराज जी अभी बहुत बल के साथ में महाराज जी की जो ऊर्जा है, जो पूज्य महाराज जी की वाणी, पूजन है पद्म सागर जी महाराज जी की, हमें तो छोटे मुंह से नाम लेना भी मूर्खता होगी, धृष्टता होगी, पर महाराज जी ने जो कितनी ऊर्जा के साथ बोलते, सहजता, ऊर्जा, वह शब्दों का चयन, वो परिष्कृत वाणी, वो धारा प्रवाह बोलना, वह बड़ी मधुरता के साथ और बड़े जोश के साथ महाराज जी को सुनकर के ऐसे लगने लगता अभी तलवार उठा करके धर्म विरोधियों को मारे। <laughs> ऐसा भाव उमड़ पड़ता है जब महाराज जी वो प्रभाव में जब बोलते हैं और जब वो उंगली का प्रयोग करते हैं और भौएं चढ़ा कर बोलते हैं, लगने लगता तलवार उठा ले, जय बजरंग बली। ऐसे पूज्य महाराज जी का आशीर्वाद हमें मिला, दो दो बार मिला, दो दो बार मंचों पर दर्शन भय, पहली बार ही मिले, पर आज, आज ही दो दो बार अलग अलग रूप में दर्शन भय। मन बड़ा गदगद है। और साथ में इन महापुरुषों को कब हमें मिल पाना था, इन महापुरुषों को मिले, आप सबको मिलकर के बहुत प्रसन्नता है। अब हमारे भीतर दो दुविधाएं, हमें जल्दी जाना भी है और तुम्हें छोड़ भी नहीं पा रहे। जाना इसलिए क्योंकि चील गाड़ी पकड़नी है। उसने कहा है कि आप साढ़े आठ के पहले आ जाओ तो उड़ पाओगे। बड़ी गड़बड़, भावनगर पहुंचना भी और आपको छोड़ भी नहीं पा रहे हैं। तो आपके भाव को पर धन्य गुवानी जी, उनके भाव के कारण हमको आप सबके दर्शन भई। सिया राम मैं सब जग जानी, और करऊं प्रणाम जोरी जुग पानी। हम आप सबको श्री सीताराम में मानकर खूब खूब प्रणाम कर रहे हैं।
एक दो बातें कह के वाणी को विराम करेंगे। एक छोटा सा अभ्यास का प्रयोग है। कोई किसी ने हमको पूछा चलते फिरते कि आपका मोक्ष पर क्या विचार है और मोक्ष किसे कहते हैं? बहुत से लोग मृत्यु के बाद मोक्ष को समझते होंगे कि अगर मर गए तो हम स्वर्ग मिलेंगे, मोक्ष मिलेगा, पुनर्जन्म नहीं मिलेगा, उसे बहुत से लोग मोक्ष मानते हैं। हमारी दृष्टि थोड़ा अलग है। हमारा मानना है कि आप जीते जी कामनाओं से अगर मुक्त हो गए तो आपने मोक्ष को पा लिया। और ये इन संतों में, ये जो मुनि मंचासीन विराजमान है, इन आचार्यों में वो भाव है, इन्हें कुछ नहीं पाना, जो पाना है उसको पाने के लिए वो निकल चुके। हम लोग कुछ पाने के लिए बैठे हैं और ये वो मुनि हैं, वो आचार्य हैं, वो महापुरुष हैं, इन्हें जो पाना चाहिए उसको पाने के लिए निकल पड़े हैं। सच में मुक्त कौन है? जो बंधन में नहीं है, जो बंधन में है वो मुक्त है। जो बंधन करता है, जो वंदनीय है, ये, ये महापुरुष सब वंदन करते हैं, ये आचार्य सब बंधन करते हैं, ये बंधन में नहीं है। हम लोग बंधन में। एक बात हम बहुत विनम्रता पूर्वक कहें, बंधन वाला महापुरुष ही बंधन वाले को छुड़ा सकता है। बंधन वाला महात्मा ही बंधन में पड़े हुए लोगों को छुड़ा सकता है, और संभव भी ऐसे ही है। ये हम सबका सौभाग्य है कि हम इन सब आचार्यों के दर्शन कर रहे हैं। एक बात हम बहुत विनम्रतापूर्वक, अभी महाराज जी कह रहे थे कि इतने संत छह छह महीने लग जाएं। हमें रामायण की दो पंक्तियां महाराज जी याद हैं, अगर धृष्टता को क्षमा करना आप, हम तो आगल पागल मूर्ख हैं। हाँ हाँ पढ़े लिखे नहीं है, स्कूल के पाछे वो पढ़ते रहे और मास्टर हमें भेज देते वापस। हम पढ़ने जाते थे तो पूरी क्लास इकट्ठी हो जाती थी, सब बच्चे आ जाते, गुरुजी हमारा पर्चा निकालो। हम पर्चा निकालने लगते तुम्हारी साठ परसेंट बढ़ रही, मैथ में फेल हो रहे हो। तो नौवीं दसवीं आठवीं क्लास हमारे जाते ही इकट्ठी। तो मास्टर कहते थे तुम हमारी नौकरी छुड़वा दोगे। तो हम कहते थे हम क्या करें? बोले आप स्कूल मत आया करो। तो हमने कहा हम नहीं आए तो नाम कट जाएगा। बोले तुम्हारा नहीं कटेगा। तो हम जाते थे अपनी तरफ से थे और अपनी तरफ से, बीच स्कूल से ही वापस आते थे मास्टरों की कृपा से। पढ़ नहीं पाए, पर पढ़ नहीं पाए पर बात अलग है, लेकिन हमने रामायण में जितना समझा वो बता देते हैं। रामायण में दो चौपाइयां हैं। एक जगह गोस्वामी जी ने कहा, बिनो हरि कृपा मिलह नहीं संता, बिना प्रभु की कृपा के संत नहीं मिलने वाले। लेकिन दूसरी जगह उन्हीं गोस्वामी जी ने अलग लिख दिया, एक ही रामायण में दूसरी बात लिख दी, पुण्य पुंज बिन मिलहि न संता। बोले पुण्य के प्रताप के बिना संत नहीं मिलेंगे। हमने तुलसीदास जी के सामने हाथ जोड़ करके निवेदन किया, महाराज हमको संत मिल गए, अब हम निर्णय कैसे करें, वो प्रभु कृपा से मिले हैं या पुण्य उदय हुए तो मिले, ये निर्णय कैसे हो। मुस्कुराते हुए गोस्वामी तुलसीदास जी बोले, बाबा तुम चलकर संत के पास जाओ तो समझना तुम्हारे पुण्य उदय हुए हैं, और संत चलकर तुम्हारे पास आवे तो समझना भगवान की कृपा तुम पर हुई है। तो ये भगवान की कृपा हुई। इतने मुनि, इतने महात्मा, आप लोगों को दर्शन सहज हो रहे, ये भी बड़ी बात है। बड़ी बात नहीं, बहुत बड़ी बात है हमारे लिए। तो ये आज जन्माष्टमी अद्भुत हो गई है। चातुर्य मास परंपरा के अंतर्गत इन मुनियों के दर्शन करके, इन महापुरुषों के, साधक साधकाओं के दर्शन करके, साध्वी माताओं के दर्शन करके हमारी जन्माष्टमी तो ऐसे बन गई जैसे आज तक नहीं बनी थी। और बनने की बात बोले तुम ताली बाद में बजा लियो, पहले सुन लो। यही तो भारत में बड़ी अद्भुत बात है। नेता आए तो नेताओं को ताली, नाचने वाले आए, अरे सुनो तो महाराज मेरे प्रिय, हम कहना ये चाह रहे, बन जाना ही बन जाना है। राम जी बन गए तो बन गए, राम जी बन गए सो बन गए, और बन जाना ही बन जाना। अभी समझ में नहीं आया होगा, फिर समझो। संतों का बन जाना ही बढ़िया बन जाना है, इनका बन जाना ही अपना बन जाना है। बन मतलब बन नहीं, इनका बन, इनका हो जाना ही बन जाना है। लेकिन अब बने कैसे, इनका हो कैसे जाए? तो एक शब्द है, मैं भीतर गया, मैं भीतर गया। <laughs> मैं भीतर गया और मैं भीतर गया। बस यही मुनियों के पास में है कि ये इनका मैं भीतर चला गया।
बस यही तुम्हें प्रयोग करना है, बहुत छोटा सा प्रयोग है। मैं भीतर गया, मैं भीतर गया, बस यही तुम्हें प्रयोग करना है। मैं का मतलब अहम भी, और मैं का मतलब ये आत्मा देखने वाली दृष्टा साक्षी, ये भीतर गई, अंदर के संसार को इसने देखा तो बाहर का संसार फीका लगता है। हमसे एक जने पूछ रहे थे, आपके भारत में ये जैन परंपरा के मानने वाले लोग, लो भैया जा तुम आओ निकल गो, लो एक ही प्रवचन को भाव बेटा, गुवानी जी के ऊपर करिए जो जो भी बिल लगाना हो, हम सो देना पाएंगे, हमने तोड़ा नहीं है, हम कसम खा के कह सकते हैं। गुवानी जी बगल में बैठे, इनको इनके पे, पे। हाँ। ऐसे ही चलाएंगे काम, रहने दो, ये ले जाओ अपना जो ठूंडा सो, किसी काम का नहीं है। काम पड़े कछु और है, काम करे कछु और काम, विवाह होत के बाद में नदी सिरावत मोर, ये संसार का नहीं। आहा, मैं भीतर गया, मैं भी तर गया। मैं मतलब अहम, अहम भीतर जाते ही व्यक्ति सरल हो जाता है। मान इन मुनियों को देखना कितनी सरलता, ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर। इनकी किससे दोस्ती और किससे बैर, ये तो जो भी आता हम आ गए। ये इनकी पूज्य महाराज जी अभी बोल रहे थे, कुछ जाने क्या क्या बोल रहे थे, ऐसे हैं बागेश्वर बाबा वैसे हैं। सच बताएं हम जैसे हैं आपके चरणों के जैसे, हम कैसे भी नहीं हैं। ये संतों के चरणों का प्रताप है, उनके चरणों की धूली का प्रताप है, हम कुछ भी नहीं, लेकिन ये इनकी दृष्टि है। महात्मा क्यों? क्योंकि महात्माओं का मैं भीतर चला जाता है। हमारे एक संत हमें कहते थे, अहम की अकड़ ज्यादा चल नहीं सकती, मौत की घड़ी कभी टल नहीं सकती, लूट कर दौलत भले ही जमा कर लो, पर पाप की कमाई कभी फल नहीं सकती। है? अहम, अहम बड़ा खतरनाक है। अच्छा अहम क्या है, कभी विचार करना। हम एक दिन बैठे बैठे महाराज जी सोच रहे थे, दो जीव ज्यादा मारे जाते, एक मुर्गा एक बकरा। सबसे ज्यादा हत्या किसी जीवों की होती है तो बकरा की और मुर्गा की, सबसे ज्यादा हिंसा। एक दिन हम सोचे थे इनकी इतनी हिंसा क्यों, दोनों गलत काम करते। क्या गलत? मुर्गा जगाने का काम करता है और दुनिया वालों को सोने की आदत है, तो जो भी जगाने का काम करेगा काटा जाएगा, इसलिए सबसे ज्यादा काटा जाए। लेकिन फिर हमने सोचा कि ठीक है मुर्गा का तो कटना ठीक है क्योंकि वो जगह, एक जने हमसे कह रहे थे आपको बहुत गालियां मिलती हैं, हमका मिलनी चाहिए क्योंकि हम सच बोल देते हैं और सच बोलने वाले को ही गालियां मिलती हैं, तो कोई बुराई वाली बात नहीं है। अगर हम सही बोलें और कोई गाली दे, समझ जाना तीर निशाने पर।
<laughs> आपके कहने से किसी को बुरा लगे समझ जाइएगा कि यही चोर है। हाँ, तो हमें क्या दिक्कत है, तो वो उसका टेंशन। तो अच्छा, मुर्गा मुर्गा ठीक है, हमने मान लिया कि वो जगाता है इसलिए करता है, लेकिन बकरा क्यों काटा जाता है? क्योंकि उसकी आवाज में गड़बड़ है, वो मैं मैं करता है, यहां मैं है ही नहीं कुछ। जो मैं मैं करेगा वो कटेगा। ये मैं शब्द है अहंकार का प्रतीक। इसीलिए एक बहुत सरल सा अभ्यास आपको करना है, जो है सब प्रभु की कृपा है, जो नहीं है वो भी प्रभु की कृपा है। हमारे गुरुजी हमसे कहते जो मिला है वो कम नहीं है, जो नहीं मिला उसका कोई गम नहीं है, जो मिलेगा वो सिर्फ एक ख्वाब है, पर जो हमने पाया वो लाजवाब है। हमने जो भी पाया वो कम क्या पाया। इसलिए आप लोग जितने भी जन बैठे हैं, इससे बड़ा कुछ है नहीं। संत समागम हरि कथा तुलसी दुर्लभ दोय। है सुतदारा अरु लक्ष्मी पापी के घर होए। बेटा पैसा पत्नी पापी के भी घर होते हैं, पर संतों का समागम और भगवान की कथा तो ये दोनों दुर्लभ है। ये किसी धर्मात्मा पुण्यात्मा के यहां नहीं, परम भाग्यशाली के यहां होता है। धर्मात्मा तो वो होता ही है, पुण्यात्मा तो होता ही है, पर बड़े भाग मानस तनु पावा और सुर दुर्लभ सदग्रंथ ही गावा। गोस्वामी जी ने कहा बड़े भाग्य से मनुष्य तन पाया। अच्छा, पहला भाग्य क्या? मनुष्य का तन मिला, लेकिन दूसरा सौभाग्य भारत जैसा वतन मिला। ये दूसरा सौभाग्य है। अब मान लो तुम लोग चीन में होते पैदा, तो क्या चतुर्मास में यहां बैठे होते हैं? चीन में होते तो चिंग चोंग चांग चोंग चमन चोंग कर रहे होते हैं। भगवान की कृपा है हमें भारत जैसा वतन मिला, सनातन की भूमि पर हम लोग आए। बुरा ना मानना, आप लोग हमारे अपने हो। हम तो कुछ महाराज जी के कारण ही आए, इन मुनियों के कारण, क्योंकि इन मुनियों ने एक नई अलग जगह रखी देश को जगाने की, दुनिया को हकीकत बताने की। इन महात्माओं ने अलग जगह रखी और हम तो यही आए, कुछ विधर्मी चाल चलकर सनातन को और जैन परंपरा को अलग कर रहे हैं। हमारा उद्देश्य ये है, देखो भैया, अगर सनातन तन है तो जैन परंपरा उस तन के प्राण है, और प्राण के बिना तन का कोई मतलब नहीं। दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। श्वास के बिना शरीर का क्या मतलब, साधक के बिना साध्य का क्या मतलब। साध्य हो और साधक ना हो, भक्त हो भगवान ना हो, शिष्य हो गुरु ना हो, नदी हो पर पानी ना हो, तो क्या मतलब है? इसीलिए हम लोगों हम लोग एक बात बहुत, आप लोग बहुत गंभीरता से समझ लें, ये सब एक है, ये दो नहीं बैठे हैं, एक ही बैठे हुए हैं। ये जितनी गद्दियां लगी ये दो नहीं, सब एक बैठे हुए हैं। अब तुम्हारा नाम जरूर ये बागेश्वर बाबा, ये पूज्य मुनि जी नहीं, सब एक बैठे हुए हैं। जैसे बीस घड़ों में पानी भरकर रख दो जून के महीने में, जिसमें झांकोगे उसमें सूर्य दिखाई देगा। अब इसका मतलब ये नहीं है कि बीस सूर्य हैं, सूर्य तो एक ही है, पर जिसमें देखोगे उसमें दिखाई देगा। वैसे ही सनातनी हम सब एक हैं ना। जैन परंपरा हमारे श्रीमद् भागवत कथा के अंतर्गत प्रथम तीर्थंकर भगवान ऋषभ देव का वर्णन कितना प्यारा आता है। अरे और तो ठीक है, ऋषभ देव भगवान के ही वंश में जब भरत जी महाराज का प्रादुर्भाव की चर्चा आती है तो इस देश का नाम भी भारत पड़ता है और उसका श्रेय भी जैन परंपरा को जाता है। ये सौभाग्य, लेकिन ये दो नहीं है, राम कृष्ण दो एक हैं, अंतर नहीं निमेष, दोनों एक हैं। जैसे राम और कृष्ण दो नहीं एक हैं, जैसे आदमी और आदमी की काया दो नहीं एक होती है, जैसे आंख और आंख की रोशनी एक होती, जैसे सूर्य और सूर्य की रोशनी एक होती, जैसे मिठाई और मिठाई की मिठास दोनों एक होती है, जैसे भैया परमात्मा और आत्मा दोनों एक हैं, वैसे ये सब भी हम लोग एक ही बैठे हुए हैं। अब बाकी खेल है चश्मा का। जिन्होंने काला चश्मा लगा रखा उन्हें व्हाइट लाइट भी काली नजर आती है। अब इसमें हमारी गलती नहीं है। कुछ लोग हमें मिले, बोले आप हिंदू मुसलमान करते हो, हम कहा ठटरी के बारे तुम कहते हम हिंदू मुसलमान करते, सच ये है कि हम हिंदू मुसलमान नहीं करते, हम सिर्फ हिंदू हिंदू करते हैं, हम सिर्फ हिंदू हिंदू करते हैं। हमें क्या लेना देना उनसे, कोई हमारी बुराई थोड़ी है या उनसे दुश्मनी है। जो महाराज जी ने अभी कहा वही बात सत्य है। हम केवल अमानवीय कृत्यों के विरोधी हैं, मजहब के विरोधी नहीं है। पर हां, रामायण को जलाना, संतों पर पालघर के संतों पर अत्याचार, वह कोलकाता की बेटी का रेप करना, बांग्लादेश में हिंदुओं के मंदिरों को तोड़ना, इसके हम खिलाफ हैं। इसीलिए जितने भी साधक साधिकाएं चातुर्मास के पावन पर्व पर बैठे, एक अभ्यास डालना। उसने हमसे पूछा मोक्ष क्या है? कामनाओं से मुक्त होना ही मोक्ष है। पर क्या कामनाओं से मुक्त हो सकते? नॉट पॉसिबल, असंभव है। फिर हो कैसे?
हम बरसात में, महाराज जी एक घटना हमारे साथ घटी थी। बरसात में हम दादाजी के चरणों में रहते थे, दादा गुरु के। हमारे गुरुजी बोले बरसात आ गई, सामने पानी भर गया, फावड़ा लेकर के जरा किनारा बना दो। समझते हो बात? आओ कौन विदेश के हो, समझते ही होगे। तो हमने फावड़ा लिया, जाने लगे। गुरुजी बोले रोको रोको बेटा। जी गुरुजी, जरा पैरों में तेल लगा लो। हमें समझ में नहीं आया कि ऐसा क्यों कह रहे हैं। हमने लिया, डब्बे से तेल निकाला, पूरे पैरों में लगा लिया, फावड़े से पानी का किनारा बनाकर वापस आए। हमने गुरुजी से पूछा, गुरुदेव फावड़ा देना, किनारा बनाना ठीक है, पर ये तेल लगावाने की परंपरा हमें बात समझ। गुरुजी बोले बेटा जरा चेक करो, क्या पानी पैरों में भरा, चिपका? हमने कहा नहीं चिपका। बोले इस तेल का कमाल है, तेल लगते ही पानी नहीं चिपका। तब हमें एक नई बात समझ में आज आई कि क्या अद्भुत प्रयोग गुरुदेव ने दिया। ये अगर संतों के आशीर्वाद का कृपा रस अगर हम अपने मन के ऊपर लेपित कर लेंगे तो संसार रूपी कामनाओं का जल हमारे शरीर को छू नहीं पाएगा, मन को छू नहीं पाएगा। ये आज हमें समझ में आया। ऐसे ये मुनि संत महात्मा पूजनीय मात, साध्वी माताएं बहनें विराजमान सभी मुनि जनों को चरणों में हम नाक रगड़ कर दंडवत प्रणाम कर रहे हैं। हमें जाना लंबा है, पर वो सूत्र याद रखना, मैं भीतर गया, बस वो, वो ध्यान रखना, काम आएगा वो। और फिर हम कभी महाराज जी जब आज्ञा देंगे तब हम आएंगे। हमें पहुंचना वहाँ है, लंबा पहुंचना है। और आप सबकी साधना सफल हो। और हम गुवानी जी को धन्यवाद दे रहे हैं कि इतने तपस्वी महात्माओं के दर्शन जबरदस्ती हमको करवा दिए। <laughs> मुझे मजाक में कह रहे, सच ये है इनका प्रेम बहुत है। और एक बार भर चर्चा हुई, बोले आपको आप हम वहाँ पर चातुर्य मास की परंपरा भावनगर के पास में कर रहे हैं। हमने कहा अगर हम फ्री होंगे तो हम आएंगे, और फ्री तो कभी हमें होना नहीं। तो जैसे बना मन में था एक बार महाराज जी से मिल लें। तो जितने महाराज जी ललायत थे उतने ही महाराज जी को मिलने के लिए हम ललायत थे। इसके लिए गुवानी जी को हम बहुत बहुत साधुवाद दे रहे हैं। एक बार ताली बजाकर इनको धन्यवाद दो। इतना सुंदर उत्सव। ये महाराज जी मजाक में बोला, हम तो प्रेम से आए हैं। मजाक में हमने बोला हम तो सहज बस आए। और बहुत अच्छा लगा आकर, सबको देखकर, सबको दर्शन करके बहुत अच्छा लगा। सिया राममय सब जग जानी, करो प्रणाम जोर जुग पानी। गुवानी जी पूरे परिवार, पूरे यहाँ पर साधक साधिकाएं जो चातुर्य मास की परंपरा का निर्वहन कर रहे हैं, आप सबकी भक्ति बढ़े, इन मुनियों की कृपा आप सबके ऊपर बनी रहे और मोक्ष की प्राप्ति होवे। जैन का अर्थ ही है जिसने अपनी इंद्रियों को जीत लिया। आप इंद्रियों को जीत करके जितेंद्रिय बन जाओ, यही हम प्रभु से प्रार्थना करते हुए श्री सीताराम भगवान की, भगवान श्री हनुमान जी महाराज की, आदिनाथ भगवान की। आप सब प्रेम पूर्वक रहो, साधना में भंग ना हो, साधना दृढ़ हो, पूर्ण हो, यही मंगल कामना करते हुए मुनियों के चरणों को प्रणाम करते हुए हरि शरण।
बाहर खुशी है, थोड़ा इसलिए ज़्यादा बोला है क्योंकि डेढ़ घंटा आप अभी बोल के आए, सुबह से निकले हैं खजुराहो से, ये हवामान के कारण अभी तक खाना तक नहीं खाया, खाली रास्ते में एक दो केले खा लिए। जो खाने पीने की परवाह नहीं करता, मौज शौक की परवाह नहीं करता, भक्त और दुनिया की परवाह नहीं करता, वही सच्चा विश्व विजेता बन सकता है। आज मुझे बहुत खुशी हो रही है, सभी गुरुजनों की क्षमा चाहते हुए इतने सारे आचार्य भगवंत यहाँ पधारे, ये हमारे लिए बहुत खुशी है। आज सच कहूँ, बागेश्वर बाबा का प्यार है। आज एक एक आचार्य को बुलाना हो तो हमको छः छः महीना मेहनत करनी पड़ती है। इतने त्यागी है, इतने तपस्वी है। हमारे चौ-, सोमचंद्र सूरी महाराज आज अठारहवां उपवास है, कितनी तपोनिधि साधना है, एक एक गुरुजनों का भाव। और ये युवा संत, मैं आज दिल से हमारे गुरुजनों को भी कहना चाहूंगा, जो गोवानी परिवार ने मुझे बताया, इनको बाल हनुमान कहते हैं। भगवान से बात करने की इनकी तमन्नाएं भगवान हमेशा परिपूर्ण करते हैं और जिंदगी के अंदर विश्व का कल्याण हिंदुत्व से हो सके वैसा अद्भुत पुरुषार्थ करते हैं। अब मैं कोई भी व्यवधान के बिना, कोई भी बीच में व्यवस्थाओं के बिना, मैं हमारे प्रिय और जिनके दिल में निखालसता है, सरलता है, सच्चाई है, भगवान का लगाव है और सबसे ज्यादा नैष्ठिक ब्रह्मचारी सिद्ध भगवान रा-, राम और उन्हीं की अद्भुत सेवा करने वाले विशुद्ध पवित्रता के धारक और विशुद्ध ब्रह्मचर्य का पालन करने वाले भगवान हनुमान के आप परम भक्त हैं। भगवान हनुमान को जैन परंपरा मानती है, भगवान राम को जैन परंपरा मानती है, पांचों पांडवों को जैन परंपरा मानती है, भगवान श्री कृष्ण को भगवान के रूप में जैन परंपरा मानती है। और जब संतों का मिलन होता है, अच्छे अच्छे लोगों को तकलीफ होती है। लोगों को लगता है ये धुरंधर बब्बर शेर सब एक हो गए तो बाकी गिदड़ों का होगा क्या।